Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और Relationship Advice का वीडियो। आज मैं आपसे बात करने वाली हूं कि अपने पार्टनर के साथ, अपने लाइफ पार्टनर के साथ या फिर जिसके साथ आप रिलेशनशिप में हो उसके साथ किस तरीके की उम्मीद रखनी चाहिए, किस तरीके की नहीं रखनी चाहिए। क्योंकि कितनी बार होता है ना कि हम किसी से उम्मीद रखते हैं, expectation होती है हमारी, और वो फुलफिल नहीं हो पाती तो हमें बहुत बुरा लगता है, बहुत दुख होता है हमें। जबकि गलती दूसरे इंसान की होती भी नहीं है, उसको तो पता ही नहीं है कि आप ऐसी expectation उससे रख के बैठे हो। वो तो बस अपने हिसाब से, अपना बिहेवियर अपने नेचर के हिसाब से चल रहा है, लेकिन आपको कहीं ना कहीं हर्ट बहुत ज़्यादा कर रहा है। तो ऐसे में गलती किसकी है? हमारी ही है कि हम क्यों इतनी over expectation किसी से रख लेते हैं कि वो हमें हर्ट कर जाती हैं। तो इसी के ऊपर बात करते हैं कि क्या एक्सपेक्ट करें, क्या नहीं करें, कितना करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल पर बने रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करना। Let's get started. देखिए, थोड़ी बहुत expectation हमें हर किसी से होती ही है, लेकिन जब ये expectation ओवर हो जाती है, ज़्यादा बढ़ जाती है, तब प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। क्योंकि ये over expectation जो आपने अपने मन में बिठा रखी है वो दूसरे इंसान को पता भी नहीं है और आपके मन में ऐसा है कि ऐसा होना चाहिए, तो वहीं पे ही ना थोड़ा सा कम्युनिकेशन गैप हो जाता है। जैसे कि बहुत सारे लड़कों के मन में ये expectation होती है कि उनकी वाइफ आएगी, उसे घर का काम आता होगा, किचन का काम आता होगा, मेरा घर संभाल लेगी। वहीं बहुत सारी लड़कियां अपना जो टाइम है वो अपना पढ़ने में, करियर बनाने में, इस सब चीज़ों में लगा देती हैं और घर के काम या घर संभालना या किचन संभालना, खाना बनाना, ये चीज़ों पे उतना ध्यान नहीं देती हैं कि अरे मेड लगा लेंगे या कर लेंगे, हस्बैंड भी थोड़ी बहुत हेल्प तो कराएगा ही, आज के डेट में सब कराते हैं तो मिल बांट के कर लेंगे। तो यहीं पे आ जाता है एक्सपेक्टेशंस का गैप और बाद में होती हैं लड़ाइयाँ। हस्बैंड बोलता है अरे तुमने इतना तक नहीं सीखा, वाइफ बोलती है अरे तुम घर का काम नहीं करा सकते, ठीक है। तो ये कम्युनिकेशन यहाँ पे गैप है। आप एक्सपेक्ट क्यों करते हो? जब लड़की देखने जाते हो या लड़का देखने जाते हो तभी इन चीज़ों को डिस्कस कर लें, तभी उनसे पूछना उन्हें क्या आता है और क्या नहीं, क्योंकि आज का ज़माना है डिफरेंट, हर किसी की अपनी अलग प्रायोरिटीज़ होती हैं, हर किसी का एक अपना ज़िंदगी जीने का एक तरीका होता है। तो अगर आप अपना लाइफ पार्टनर चूज़ करने जाते हैं तो पहले तो वहीं पर ही सारी ये चीज़ें डिस्कस कर लें छोटी छोटी सी। मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई थी कि जब आप लड़की को देखने जाते हैं तो क्या कॉन्वर्जेशन होनी चाहिए, क्या बातचीत होनी चाहिए। मैंने 10 एक मस्ट वाले उसमें क्वेश्चन लिखे थे कि ये क्वेश्चन तो आपको पूछने ही चाहिए, जिस पे काफ़ी लोग ऐसा बोलते हैं कि लाइफ पार्टनर ना इतना ज़्यादा ये क्वेश्चन आंसर करके नहीं होता, इतना बातें कौन करता है, इतने क्वेश्चन कौन पूछता है। जो लोग नहीं पूछते ना वही बाद में पछताते हैं, उनके ही बाद में लड़ाई झगड़े होते हैं और expectation का जो उनका इतना बड़ा सा उन्होंने एक बबल बनाया होता है ना, वो फूट जाता है और फिर होती हैं जम के लड़ाइयाँ और मिसअंडरस्टैंडिंग। तो हमें क्या करना है ना, शुरू में ही जितनी चीज़ें क्लियर हो जाएं वही सही है। पूछने का आपका अधिकार है, आप अपना लाइफ पार्टनर चूज़ कर रहे हो, सारी ज़िंदगी आपको उसके साथ बितानी है। ऐसे नहीं कि आप गए और कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान खरीद रहे हो, वहाँ पे भी हम इतने सवाल पूछते हैं ना, कैसे चलेगा, कितनी वारंटी है, कितनी गारंटी है, कैसे वर्क करता है, पूरा डेमो लेते हैं ना आज की डेट में हम हर चीज़ का। तो यहाँ तो लाइफ पार्टनर की बात है, चीज़ें शुरू में ही जितना क्लियर हो जाए उतना सही है। नेक्स्ट बात ये करते हैं कि कितनी बार कम्युनिकेशन गैप होता है, हम बात नहीं करते हैं डायरेक्टली और मन ही मन में ऐसा सोचते हैं कि अरे ये चीज़ तो उसे पता ही होगी, ये चीज़ तो उसे करनी ही चाहिए, जबकि कितने लड़के ऐसा नहीं करते हैं, उनके मन में ये चीज़ें होती ही नहीं हैं। ठीक है, बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं जिनकी family में गर्ल नहीं होती हैं, उनकी बहनें नहीं होती हैं, तो लड़कियों को कैसे अम, मतलब रखना है, ट्रीट करना है, उनके साथ कैसे बिहेव करना है, लड़कियों की प्रॉब्लम छोटी-छोटी उनको नहीं समझ आती और हमें ऐसा लगता है लड़कियों को ये तो बेसिक सी चीज़ है, ये तो तुमको समझनी चाहिए। नहीं, हर कोई इंसान डिफरेंट होता है, ठीक है। तो अगर आपका हस्बैंड या आपका पार्टनर वो चीज़ें नहीं समझ पा रहा है तो आप उन्हें बिठा के उनसे बात कर सकते हो, उन्हें अपनी चीज़ें समझा सकते हो, ठीक है। तो कम्युनिकेशन प्रॉपर होना चाहिए। कोई चीज़ है जो आपको उन्हें कन्वे करनी है तो उन्हें बिठा के उनसे बात कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर छोटी-छोटी चीज़ के लिए बड़ा झगड़ा हो तभी आप अपने मन की बात बोलोगे। आप अपने मन की बात कभी भी एक्सप्रेस कर सकते हो, नॉर्मल प्यार से बिठा के भी उन्हें बोल सकते हो, सुनो मुझे ना कुछ बात करनी है, और बोल दो कि मुझे ना तुम्हारी ये चीज़ अच्छी नहीं लगती, तुम ऐसे करते हो, तुमको यहाँ पे मुझे समझना चाहिए, तुमको थोड़ी ना मेरी ऐसे हेल्प करानी चाहिए, या ऐसे ही बोल दो सुनो मुझे ना आपकी ये हेल्प की ज़रूरत है। तो ये छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनको करने में ना हमें इतनी झिझक नहीं करनी चाहिए कि अरे मैं कैसे बोलूँ, क्या बोलूँ, कहीं वो गुस्सा नहीं करें, कहीं वो कुछ उल्टा ना बोलें। ऐसे ऐसे ना आप अपने मन में चीज़ें दबाते रहोगे और एक दिन आएगा कि आपका गुस्सा ना फूट पड़ेगा और आपके पार्टनर को भी नहीं समझ आएगा कि ये क्या पागलों जैसे बिहेव कर रही है, क्या हो गया है इसे। उसको भी समझ आएगा कि हाँ आप कहाँ से आ रहे हो, क्या आपके मन में चल रहा है। उन्हें समझाओगे तभी तो वो समझेंगे ना। अब बात करते हैं ऐसे लोगों की जो अपने पार्टनर को दूसरों से कंपेयर करते हैं और उसके हिसाब से अपने मन में ढेर सारी expectation बना लेते हैं कि मेरा पार्टनर भी उसके पति जैसे करे या मेरी बीवी भी ना उसके जैसे रेडी हो, वो ऐसे करे वैसे करे।
अगेन हर इंसान डिफरेंट है, उसका बिहेवियर, उसका नेचर, उसका लाइफ स्टाइल, उसका कंफर्ट दूसरों से डिफरेंट हो सकता है। तो आप अपने पार्टनर को अपने नज़रिए से देखिए, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, वो ऐसे क्यों है, उसको समझने की कोशिश कीजिए, ना कि दूसरों से कंपेयर कीजिए कि आपकी नज़र में कोई और दूसरा कपल बहुत ही परफेक्ट है तो हमारे बीच भी ये चीज़ होनी चाहिए। नहीं, कंपैरिजन कभी भी नहीं करना चाहिए। अब नेक्स्ट बात करते हैं ऐसे लोगों की जिन्हें अपना परफेक्ट पार्टनर चाहिए होता है। उनकी एक लिस्ट होती है कि ये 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 ऐसा ऐसा परफेक्ट होना चाहिए और वैसा नहीं होता तो उसमें कमियां निकालते हैं, उसे बोलते हैं, सुनाते हैं, झगड़ते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए, परफेक्ट पार्टनर जैसा कुछ नहीं होता, इट्स अ मिथ। हर इंसान में फ्लॉ होते हैं, हर इंसान के अपने पॉजिटिव पॉइंट होते हैं, नेगेटिव पॉइंट होते हैं। आपको थोड़ा बहुत एडजस्ट करना ही पड़ता है। आप खुद भी तो परफेक्ट नहीं होगे ना, आप में भी तो कुछ फ्लॉज होंगे, आपको भी तो कुछ काम नहीं आते होंगे, ठीक है। तो थोड़ा बहुत एक दूसरे के साथ एडजस्ट करके चलना पड़ता है और हमेशा नेगेटिव पॉइंट्स ही ना देख के उनके पॉजिटिव पॉइंट भी देखिए कि वो किस काम में अच्छे हैं, क्या काम वो अच्छा करते हैं। उनके लिए आप उनकी तारीफ़ भी तो कभी करो, या सिर्फ हमेशा उन्हें सुनाते रहते हो या नेगेटिव्स को पकड़ के लड़ते रहते हो। अगर आप चार चीज़ों में उनकी तारीफ़ करते हो और दो चीज़ों में बोलते हो ना कि सुनो मुझे ना ये चीज़ तुम्हारी पसंद नहीं है, तो उनको भी लगेगा कि हाँ चलो आप उनकी तारीफ़ भी कर रहे हो और कोई प्रॉब्लम है तो उनको भी लगेगा कि अगर वो एडजस्ट करते होंगे तो एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे खुशी खुशी। लेकिन अगर आप वही चीज़ लड़ाइयाँ करते रहोगे या बोलते रहोगे तो उनको भी लगेगा मैं ही क्यों चेंज हूँ, तुम्हें भी तो दस प्रॉब्लम है, तुम क्यों नहीं चेंज होते। तो ऐसे सॉल्यूशन नहीं निकलने वाला। नेक्स्ट पॉइंट मेरा ये है कि over expectation ना रखें। ये मैंने पहले भी बोला है, अगेन मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन करके आपको बोलना चाहूँगी कि देखो, बहुत ज़्यादा जब हम एक्सपेक्ट कर लेते हैं ना और उसका अगर फिफ्टी परसेंट भी काम हो रहा है तो भी हम खुश नहीं रहेंगे। और वही हमने एक्सपेक्ट किया ओनली टेन परसेंट और हमारा पार्टनर फिफ्टी परसेंट तक हमें डिलीवर कर रहा है तो उसमें ही हम खुश हो जाएंगे। तो ये हमारा नज़रिया है, हमारी सोच है कि अगर हमने ओवर एक्सपेक्ट किया तो हम दुखी ही रहेंगे, चाहे वो कितना भी एफर्ट कर रहा हो। वहीं अगर हम कोई उम्मीद रखेंगे ही नहीं और उसमें वो जितने भी एफर्ट करें वो हमें अच्छे ही लगेंगे। मैं आपको बहुत छोटी सी बात बताती हूँ, एक मेरा एग्जाम्पल देके कि आ, मेरे हस्बैंड जो हैं वो सुबह में लेट उठते हैं, जबकि उस टाइम पे मैं अपनी बेटी को तैयार करके उसका लंच बना के उसको छोड़ के भी आ जाती हूँ। लेकिन उनका थोड़ा सा भी लाइफ स्टाइल चेंज हुआ है, वो अभी जल्दी उठ रहे हैं, जल्दी ऑफिस जा रहे हैं। तो ऐसे में क्या हुआ ना कि उन्होंने जल्दी उठना शुरू किया तो उन्होंने खुद से बोला मुझे कि आ, मैं इसे छोड़ आया करूँगा, आप तब तक अपने घर के काम देख लो। तो वो उसे छोड़ने जाने लगे। एक दिन मैंने ना उन्हें व्हाट्सअप करके बोला कि आप ना वापस आते हुए ना ब्रेड और अंडा ले आना। आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि वो रीड भी करेंगे। आई वॉज लाइक कि अगर रीड कर लेंगे तो ले आएंगे, नहीं तो फिर आ, मैं ले ही आऊँगी। उन्होंने रीड कर लिया, वो लेके भी आए एंड स्पेशली ब्राउन ब्रेड लेके आए, क्योंकि उन्हें पता है मैं कुछ टाइम से ब्राउन ब्रेड ही यूज़ कर रही हूँ।
I was like so happy कि आप इतना नोटिस करते हो कि हमारे घर में अब से ब्राउन ब्रेड आ रहा है, क्योंकि सारा राशन वगैरह की शॉपिंग वगैरह सब मैं ही करती हूँ, पर वो इतना नोटिस भी उन्होंने किया और वही लेके आए। I was so happy. तो इतनी छोटी सी चीज़ में भी जहाँ मेरी expectation नहीं थी कि वो लाएंगे भी, और वो ले आए और स्पेशली वो वाला लेकर आए, it made me so happy. और वहीं पे अगर आप पहले से ही एक्सपेक्ट करके रखोगे और वो लाना भूल गए या नहीं मैसेज पढ़ पाए, तो हमें वहीं पे गुस्सा आएगा कि कितना लापरवाह इंसान है, ठीक है। तो यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि जब हमारी expectation ज़ीरो होती है ना, तो छोटी-छोटी चीज़ों में भी ना हमें खुशी मिलती है। और अगर हमारी expectation ही बहुत ज़्यादा होती है तो हमारा पार्टनर कितनी भी कोशिश कर ले वो उन्हें मैच नहीं कर पाता और एट द एंड आप दोनों दुखी रहते हो। तो यही थे मेरे कुछ पॉइंट्स। एट द एंड मैं आपको यही बोलना चाहूँगी, एवरी वन इज़ डिफरेंट, हर इंसान अलग है, उसको आप समझने की थोड़ी कोशिश करो, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो, अपने को उसकी जगह पे रख के देखो, तब सोचो, तब शायद हो सकता है आप उसे ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। और जहाँ पे एक अंडरस्टैंडिंग बैठ गई तो सब कुछ सॉर्ट हो जाएगा, ये over expectation भी ख़त्म हो जाएंगे। आपको अपने पार्टनर का नेचर पता होगा, उसका बिहेवियर पता होगा कि ये तो ऐसा ही है, उसके साथ अगर आप एडजस्ट करना शुरू कर दोगे तो वो थोड़े भी एफर्ट करेंगे ना, वो भी आपको खुशी देंगे और आपको अच्छा लगेगा। तो यही है रिलेशनशिप में खुश रहने का मंत्रा, मिसअंडरस्टैंडिंग को कम करने का मंत्रा और ये फालतू की expectation ख़त्म करने का मंत्रा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल पर बने रहने के लिए सब्सक्राइब करना, और बेल आइकन को प्रेस करोगे ना तो मेरी वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे। और मेरे Vlog Channel पे आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वहाँ भी कर लो। PositiveReality मेरा Vlog Channel है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा। अभी मैं चलती हूँ, मिलूंगी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।